INDI ALLIANCE. दोस्तों, आप INDI ALLIANCE के बारे में बहुत ही अच्छी तरह से जान चुके होंगे, क्योंकि आप देख रहे हैं कि, कि कुछ दिन पहले ही India gathbandhan बना, जिसमें कि जितने भी देश के सारे चोर लुटेरे थे उन लोगों ने अपना अपना सहमति जताया और एक ग्रुप बनाने के बारे में सोचा और उसका नाम रखा गया INDI ALLIANCE। लेकिन आप क्या देखें हैं कि किस तरह से जो kejriwal जब हुआ करता था, जब फर्स्ट में जब राजनीति में आया तो किस तरह से अपने हाथ में फाइल लेकर के रहता था और हमेशा से बोलता था कि कांग्रेस के जितने भी लीडर हैं, कांग्रेस के अलावा जितने भी लालू यादव हो गए और भी मतलब जो जो लोग ममता समता जितने भी हैं, अखिलेश फखलेश जितने भी हैं, जो लोग आज उसी India gathbandhan में जुड़े हुए हैं और सारे चोर जो अपना आज लंगोटिया यार की तरह से एक दूसरे का पिछवाड़ा पकड़ करके बैठे हुए हैं, तो उन लोगों को जेल में भिजवाने की बात कर रहा था kejriwal. खैर है तो kejriwal की बात है, लेकिन सारे के सारे जितने भी आज India gathbandhan में जितने भी नेता हैं वो सारे के सारे एक दूसरे को फूटी आंख नहीं सुहाते थे और कोई भी किसी को एक मतलब देखना नहीं चाहता था। वो हमेशा से उन लोगों में नफ़रत भरी रहती थी। लेकिन आज आप देख रहे हैं कि किस तरह से देश को बर्बाद करने के लिए, देश को लूटने के लिए किस तरह से आज जब देश में प्रगति का कार्य हो रहा है, देश में जब विकास का कार्य हो रहा है, किस तरह से नरेंद्र मोदी ने देश के मान सम्मान को बढ़ाया है और किस तरह से आज आप देख रहे हैं कि दिन प्रतिदिन किस तरह से देश को विकास की ओर ले जाया जा रहा है। तो आज उसे रोकने के लिए किस तरह से इन चोरों के द्वारा एक ग्रुप बनाया जा रहा है और इसे नरेंद्र मोदी को हटाने के लिए, बीजेपी को हटाने के लिए प्रयास किया जा रहा है। लेकिन सोचिए कि कितने मतलब कितना भी आप गाली दे लें, खैर वैसा तो नहीं होना चाहिए, लेकिन आप कितना भी गाली देते तो कोई फ़ायदा नहीं है। लेकिन सोचिए कि ऐसे ऐसे चूतिए नेता जो कि आज देश में जब विकास का कार्य हो रहा है, किस तरह से आज देश का जो नाम है वो विदेशों में किस तरह से फैल रहा है, किस तरह से देश के कार्य अच्छे अच्छे जो पेंडिंग पड़े हुए थे और किस तरह से अनेक चीज़ों को यदि आप देखेंगे, गहराई से देखेंगे ना, खैर भारत को दूसने वाले और मोदी को दूसने वाले तो बहुत सारे लोग हैं, लेकिन ऐसे ऐसे लोग जो कि आज नरेंद्र मोदी को गाली देने चले आते हैं, उन लोगों को सोचिए कि किस तरह से उनका जो आगे पास्ट जो बीता हुआ राजनीतिक कैरियर था, किस तरह से कितना घटिया तरीके से था, और आज वही लोग एकजुट होकर के आज हिंदुओं को भी बरगला रहे हैं। किस तरह से उन लोगों के द्वारा अलग अलग प्रोपेगेंडा अपनाई जाती है, किस तरह से एजेंडा चलाई जाती है, और ताकि किसी भी तरीके से नरेंद्र मोदी को बदनाम किया जा सके। लेकिन खैर लोग तो आज बहुत ही अच्छी तरह से क्या हकीकत है, क्या देश में हो रहा है, वो सारी सारे के सारे चीज़ों को जानते हैं। लेकिन सबसे शर्म उन नेताओं को आनी चाहिए जिन लोगों ने एक दूसरे को भर भर करके गालियाँ दिया और आज वही लोग लंगोटिया यार बन करके खड़े हैं सिर्फ और सिर्फ एक ईमानदार नेता को हराने के लिए।